हलो फ्रेंड्स नवरात्रा के इस रत पे पैन फ्राइट आलू चाट कैसे बनाते हैं आईए मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले आप पैन में एक चमच घी ले लिजे आप चाहे तो इसमें तेल भी ले सकते हो और आधी कटोरी मूंफली का दाना ले ले और उसे मंदी आज पर भूनते रहें लाइट ब्राउन तक भूनिए जादा डाक ना करिएगा नहीं तो वो जल जाएगा फिर उसे आप बाहर निकाल लिजे और ठंडा होने के लिए रख दे अब बचेवे घी में हम थोड़ा सा कड़ी पता डालेंगे फिर कम से कम दो से तीन उगलेवे आलू कटेवे डालेंगे आलू को अच्छी तरह हमें भूनना है भूनने का मतलब है ये लाल होने तक इसे हमें अच्छे स बूनते वे रहना है थोड़ी थोड़ी देर में इसे उपर नीचे करते रहें फिर ये जब थोड़ा करारा हो जाएगा आलू तो उसमें हम कटी भी हरी मिच दो या तीन हरी मिच आप डाल लीजे उसे भी थोड़ी देर और दूने अब ये मूमफली का दाना खंडा हो गया मूमफली के दाने है उसे आप इस आलू में डाल दीजे और गैस को बंद कर दीजे फिर दो मिनट तक गरम पैन में उसे योही मिलाते रहें आप चाहे तो इसमें सेला नमक डाल सकते हो कई लोग नमक भी नहीं खाते इसलिए मैं नमक नहीं डाल रहे हूं साथी साथ धनिया पता भी डाल दीजे नमक आपके उपर डिपेंड करता आपको डालना के लिए अब इसमें नीमबू का रस डालूंगी एक चमच नीमबू का रस साथ में उसमें मैंने थोड़ी सी पीसी वी चीनी भी मिलाई है क्योंकि चाठ हमेशा खटी और मीठी ही अच्छी लगती है आ गरम गरम करारा आलू मुफली के दाने और थोड़ी तीखी मिर्ची और उसके उपर नीमबू का रस जो थोड़ा खटा और मीठा है तो इसका स्वाथ और ही बढ़ा देता है और थोड़ा सा अगर आपके पास अनार के दाने हो तो वो भी डाल दीजे फिर तो इसके पटके थांक यू